asur 2 को आए हुए कुछ दिन बीत चुके हैं और अगर आपने अभी भी यह सीरीज़ नहीं देखा है तो आप बहुत ही तगड़ी थ्रिलिंग एक्सपीरियंस मिस कर रहे हैं। शो की राइटिंग और परफॉर्मेंस टॉप नॉच है। यह शो इतना ज़्यादा डार्क है कि डीसी कॉमिक भी इसके सामने फेल है। इस शो में एक भी जोक नहीं है और ना ही कोई भी कैरेक्टर एक बार भी स्माइल करता है। तो आप खुद समझ लीजिए कि यह शो कितना ज़्यादा डार्क टोन पर बनाया गया है। तो इन सब बातों को छोड़कर अब मेन पॉइंट पर आते हैं, क्योंकि अब शो खत्म हो चुका है तो अब बारी आती है आपके और हमारे जैसे फैंस के थ्योरी के डिस्कशन की। फैन थ्योरी को समझने के लिए आपको सबसे पहले asur 2 के एंडिंग को समझना पड़ेगा। जब शुभ को पकड़ लिया जाता है और वह जेल में बंद होता है, तब निखिल उसे आखिरी बार मिलने के लिए आता है। उस समय शुभ एक कहानी सुनाता है कि कैसे कोका और विकोका को कपट रचकर अलग कर दिया गया। कोका विकोका दो महान योद्धा थे कली के, जिनके रहते कली को हराना नामुमकिन था। लेकिन कली को हराने के बाद भी धर्मराज को अपने जीत से संतुष्टि नहीं मिली थी और इसीलिए उन्होंने कली और उसके पूरे के पूरे परिवार की हत्या कर दी। लेकिन धर्मराज इस बात से अनजान थे कि कली ने उस समय तक अपना पुराना शरीर छोड़कर नए शरीर में प्रवेश ले लिया है और इस नए शरीर में कली ने यह प्रतिज्ञा ली थी कि वह कभी भी एक शरीर में नहीं रहेगा, उसके लिए हर अंत एक प्रारंभ होगा, जो कि हमें सीधे सीधे यह बताता है कि हमें असुर का सीजन 3 देखने को मिलेगा, जिसमें कली किसी दूसरे शरीर में प्रवेश कर चुका होगा और कोई दूसरा कैरेक्टर कली को प्ले करेगा। तो सबसे पहले थ्योरी पर आए तो मेरे ख्याल से सीजन 3 में हमें निखिल को एज अ कली दिखाया जाएगा, क्योंकि जेल में वह शुभ को मार देता है अपनी बेटी का बदला लेने के लिए। लेकिन धर्मराज की तरह ही निखिल भी इस बात से अनजान है कि उसने शुभ को मार दिया है, लेकिन तब तक कली शुभ का शरीर छोड़कर निखिल में प्रवेश कर चुका है। थ्योरी नंबर 2, कोका विकोका इन दोनों का शो के एंड में मेंशन होना कहीं ना कहीं हमें हिंट देता है कि सीजन 3 में हमें कोका विकोका जैसे दो कैरेक्टर देखने को मिलेंगे, जो कि कली के दो मेन वेपन या फिर वॉरियर हो सकते हैं। और मेरे ख्याल से नुसरत और वृंदा को हमें कोका विकोका बनते दिखाया जाएगा। नुसरत तो अपना सब कुछ खो बैठी है, उसके लिए जीने का कोई भी अब पर्पज़ नहीं है। और वहीं दूसरी तरफ वृंदा शुरू से ही शुभ को एडमायर करती थी, तो अब उसके पास जिम्मेदारी है कि वह शुभ के अधूरे काम को पूरा करे। तो आपको क्या लगता है सीजन 3 में कोका विकोका कौन होंगे, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। थ्योरी नंबर 3, कुछ फैंस का यह भी कहना है कि यही इस पूरे के पूरे शो का एंडिंग होगा, क्योंकि शुभ कहता है कि उसके लिए हर अंत एक प्रारंभ है, जो कि एक लूप क्रिएट कर देगा और इस वजह से इस शो का कभी एंड नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए इस सीरीज़ को यहीं पर एंड कर दिया गया है और आखिर में हमें यही दिखाया गया है कि बुराई की ही जीत होती है। शो में दिखाए सारे के सारे कैरेक्टर कोई ना कोई बुरा काम करते हैं अपने पर्सनल गेन के लिए, यानी कि सारे के सारे कैरेक्टर अपने डार्क साइड से मिल चुके होते हैं। थ्योरी नंबर 4, जो बहुत ही ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड भी है और बहुत ही ज़्यादा डिबेटेबल भी है, इसके हिसाब से जो हमें अनंत का कैरेक्टर दिखाया जाता है वह नया कली बनेगा। वह कल्कि का अवतार नहीं है, वह कली का अवतार है और यह बेटा है शुभ और वृंदा का। और पर्सनली मुझे यह थ्योरी कुछ खास ज़्यादा पसंद नहीं आई है, क्योंकि शुभ का जैसा कैरेक्टर हमें दिखाया गया है वह हमेशा बंधन से भागता है, वह किसी बंधन में बंधता नहीं है। तो वसुंधरा और शुभ का शादी होना या फिर उनका बेटा होना थोड़ा बेतुका सा लगता है। पर आपके क्या थॉट्स हैं इस पर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लेकिन आखिर में यह सब तो फैन थ्योरी ही है और मेकर्स की तरफ से कोई भी न्यूज़ नहीं आई है कि हमें सीजन 3 देखने को मिलेगी भी या नहीं। तो अगर आपके पास भी कोई अपनी पर्सनल थ्योरी है asur 2 के एंडिंग से रिलेटेड या फिर asur 3 से रिलेटेड, तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।